नमस्कार, गुड आफ्टरनून। मैं Swadeep Kumar बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। और ये है Unacademy का UPSC CSE Hindi, let's crack UPSC CSE Hindi. इस चैनल के माध्यम से Unacademy Hindi medium के लिए तैयारी कराती है UPSC के लिए। और यहाँ पे मैं रोजाना वन पीएम पे पढ़ाता हूँ आप लोगों को Indian Polity. आप लोग पता ही है कि Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। इसका Subscription लेकर के आप घर बैठे ऑनलाइन तरीके से अपनी तैयारियों को आगे बढ़ा सकते हैं। आप इससे जुड़ेंगे तो आपको daily live classes, live test and quiz, पूरा कोर्स स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में, और जो एक्सेस मिलेगा वो अनलिमिटेड मिलेगा। इसके लिए आपको अपने Unacademy अपने मोबाइल में Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर, करेंगे, अपनी तैयारियों को आगे बढ़ाते रहेंगे। ये मेरा नाम Swadeep Kumar और ये मेरे बारे में, ये मेरे Telegram Channel का लिंक है, Unacademy का Profile Link. आप लोग इन दोनों को जरूर फॉलो कर लेंगे। और ये सौ से भी ज्यादा top educators हैं यहाँ पे जो आपको Unacademy में UPSC की तैयारी पे हर कदम पे मदद करेंगे। और ये है सब अपकमिंग कोर्सेज जो Unacademy पे शुरू होने वाले हैं। और दो तरीके का Subscription प्लान है, एक प्लस और एक आइकॉनिक। प्लस जो है Unacademy का कंप्लीट रेगुलर कोर्स है, यानी जीएस का फाउंडेशन कोर्स। इस पे आपको इसके लिए live classes, test series, unlimited practice और पूरा स्ट्रक्चर शेड्यूल मिलेगा। और ये आपका एक साल के लिए, दो साल के लिए और तीन साल के लिए, यानी बारह महीने का उनचास हजार पाँच सौ रुपए। इस कोड का इस्तेमाल करेंगे आप जब आप एडमिशन लेंगे तो वहाँ पे आपसे एक रेफरल कोड मांगेगा, तो आप एक कोड वहाँ पे डाल देंगे H W A D W P, तो आपको फीस में टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा और फीस हो जाएगी आपकी चौवालीस हजार पाँच सौ पचास रुपए। वहीं आप दो साल के लिए ले, लेते हैं तो बहत्तर हजार, कोड के इस्तेमाल के बाद टेन परसेंट डिस्काउंट चौसठ आठ सौ। और तीन साल के लिए लेते हैं तो नब्बे हजार, कोड के इस्तेमाल के बाद टेन परसेंट डिस्काउंट इक्यासी हजार रुपए। और दूसरा है आइकॉनिक। आइकॉनिक में भी प्लस वाली सारी चीजें मिलेंगी क्योंकि कंप्लीट जीएस का फाउंडेशन है। इसमें कुछ एडिशनल फीचर्स मिलेंगे, जैसे अगर आप पर्सनल कोच चाहते हैं अपने लिए तो वो आपको यहाँ पे मिलेंगे जो पर्सनली आपकी तैयारी पर ध्यान देंगे। Daily maths question answer writing practice, पूरे स्टडी प्लान के साथ तैयारी और पर्सनलाइज फीडबैक। इसका जो बारह महीने का, या इसमें भी एक साल, दो साल, तीन साल के लिए है। इसका जो बारह महीने का फीस है सिक्सटी नाइन फाइव हंड्रेड। इस पर भी इस कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट में मिलेगा, यानी बासठ पाँच सौ पचास। चौबीस महीने के लिए लेंगे तो एक लाख सात हजार, कोड के इस्तेमाल के बाद टेन परसेंट डिस्काउंट छियानवे तीन सौ। छत्तीस महीने के लेंगे तो एक लाख इकतालीस हजार, कोड के इस्तेमाल के बाद टेन परसेंट डिस्काउंट एक छब्बीस नौ सौ। तो ये सारा प्लान ये है ऑप्शनल। ऑप्शनल का Subscription आप ले सकते हैं छह महीने के लिए, एक साल के लिए, दो साल के लिए और तीन साल के लिए। छह महीने का ऑप्शनल का फीस है बाईस हजार पाँच सौ रुपए। आप इस कोड का इस्तेमाल करेंगे इस पर भी टेन परसेंट डिस्काउंट। और छह महीने का आपकी ऑप्शन की फीस हो जाएगी बीस हजार दो सौ पचास रुपए। वहीं आप बारह महीने के लिए लेंगे एक साल के सत्ताईस पाँच सौ, कोड के इस्तेमाल के बाद चौबीस सात सौ पचास। चौबीस महीने का लेंगे चालीस हजार दो साल के लिए तो कोड के इस्तेमाल के बाद छत्तीस हजार। तीन साल के लिए ऑप्शन लेते हैं तो फीस है पचास हजार, कोड का इस्तेमाल करेंगे तो टेन परसेंट डिस्काउंट पैंतालीस हजार रुपए। दो हजार इक्कीस, बाईस और तेईस के लिए Unacademy ने यहाँ पे शुरू किया है बैच छह महीने का। जैसे आप अगर ये देखेंगे ये बैच है छः महीने के लिए, सिक्स मंथ्स, चार जनवरी से शुरू हुआ है। और इस पे आपको प्रीलिम्स के लिए बाइलिंगुअल हिंदी इंग्लिश सब कुछ में मिलेगा, तो जरूर ज्वाइन करें। एक साल का फाउंडेशन बैच है, भी चार तारीख से शुरू हुआ है, ये भी आपका बाइलिंगुअल हिंदी इंग्लिश। दो साल का फाउंडेशन बैच भी है, चार जनवरी से शुरू हुआ है, इसके लिए भी जरूर आप लोग इसमें एडमिशन ले लें। जिनको इस साल देना है प्री या जिनको 2022 में तेईस में एग्जाम देना है उनके लिए। और कोड ध्यान में रखेंगे, कोड का आप इस्तेमाल करेंगे Swadeep, तो आपको फीस में टेन परसेंट डिस्काउंट जरूर मिलेगा। और ये है आपका UPSC CSE जीएस और ऑप्शनल का कॉम्बो। आप जीएस का प्लस कोर्स ऑप्शनल ले ले लें, आइकॉनिक ले ले जीएस का और प्लस आसानी से ले सकते हैं, उसकी ये फीस है। जैसे अगर आइकॉनिक जीएस और ऑप्शनल लेते हैं तो एक साल की फीस है आपकी अट्ठासी सात सौ पाँच, दो साल की फीस है एक इकतीस पाँच सौ दस और तीन साल की फीस है एक सड़सठ दो सौ बीस। इस पर भी इस कोड का इस्तेमाल करेंगे तो इन फीस पे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट जरूर मिलेगा। वहीं अगर आप जीएस का प्लस और ऑप्शनल लेते हैं तो एक साल का यहाँ भी है सत्तर एक सौ तीन, दो साल का है निन्यानवे छह सौ अस्सी और तीन साल का है एक इक्कीस दो सौ। तो इस पे भी आप इस कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट इन सारे पर भी मिलेगा। आइकॉनिक के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था भी, इसके भी कुछ फीचर्स भी अपग्रेड हुए हैं, आप लोग इसका Subscription ले लीजिए। इसके आने वाले समय में इसका भी प्राइस बढ़ने वाला है, जो आपको पर्सनल कोच मिलेंगे उसके साथ साथ ये सारे फीचर्स यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल है। और आप लोगों को पता ही है कि इस टाइम पे हम लोग रोजाना वन पी एम पे क्या पढ़ते हैं, Indian Polity, भारतीय राज्य व्यवस्था। इसमें बहुत सारी टॉपिक हमने पढ़ चुके हैं। अब ये हम लोग पढ़ते हैं जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से और पढ़ते हैं प्री कम मेंस। और इस पे क्या है कि आज हम लोग पढ़ेंगे मंत्रिमंडलीय समितियां के बारे में, छोटा सा ही टॉपिक है कैबिनेट, cabinet committees, इसके बारे में देखेंगे। फिर कल से हम लोग टॉपिक शुरू करेंगे अपना अगला संसद, पार्लियामेंट, ठीक। तो चलिए मंत्रिमंडल समितियों के बारे में वैसे ही कॉन्सेप्ट पॉइंट बाय पॉइंट बहुत ही आसान शब्दों में लिखा हुआ पढ़ते हुए चलिए क्या कह रहा है। मंत्रिमंडलीय समितियां, Cabinet committees के बारे में। मंत्रिमंडलीय समिति की विशेषताएं क्या हैं, विशेषताएं इनकी तो निम्न है। जो मंत्रिमंडल समितियां होती है, मंत्रिमंडल की जो कमेटी है, Cabinet committee जो होती है, जो कल हमने पढ़ा था Cabinet committee के बारे में, तो उसकी क्या निम्नलिखित विशेषताएं हैं ये देखिए। अपने प्रादुर्भाव में ये समितियां गैर संवैधानिक अथवा संविधानेतर हैं, ये गैर संवैधानिक कमेटियां हैं। दूसरे शब्दों में इन इन कमेटियों को हम कह सकते हैं कि इनका उल्लेख हमारे संविधान में नहीं है, इसीलिए ये गैर संवैधानिक है। तथापि कार्य नियमों में अगर रूल्स ऑफ बिजनेस में देखें तो इनकी स्थापना के लिए कहा गया है क्या कि ये समितियां दो प्रकार की होती हैं, अस्थायी समिति और तदर्थ समिति। अस्थायी समिति जो होती है उसकी प्रकृति स्थायी होती है, यानी ये हमेशा काम करती है, जो स्थायी कमेटी होती है। जो तदर्थ होती है यानी अस्थायी होती है, मतलब अगर आपको कोई काम अगर इस कमेटी को सौंपा जाएगा तो ये इस काम को करेगी और करने के बाद ये समिति फिर समाप्त हो जाएगी। ठीक है, ये है। तदर्थ समितियों का गठन, ये देखिए लिखा भी है कि समय समय पर विशेष समस्याओं को सुलझाने के लिए किया जाता है और वो प्रयोजन पूरा होते ही इन समितियों को तदर्थ या अस्थायी समितियों को फिर विघटित कर दिया जाता है, समाप्त कर दिया जाता है और अस्थायी समिति जो है रेगुलर काम करती रहती है। और ये जो समितियां हैं प्रधानमंत्री द्वारा समय की अनिवार्यता तथा परिस्थिति की मांग के अनुसार गठित की जाती हैं। ये जो समितियां हैं अस्थायी जो आपकी तदर्थ समितियां, ये अगर समय की मांग है, कोई वैसा मुद्दा है उसके लिए, और इसलिए इनकी संख्या, संज्ञा तथा गठन समय के साथ बदलता रहता है और इनकी संख्या तीन से आठ तक हो सकती है तदर्थ समिति की। सामान्यतः इनके सदस्य केवल कैबिनेट मंत्री होते हैं, तथापि गैर कैबिनेट मंत्री इसकी सदस्यता से प्रतिबंधित नहीं होते। अक्सर क्या होता है कि जो तदर्थ समितियां हैं इसके जो सदस्य होते हैं कैबिनेट मंत्री ही होते हैं। ऐसा नहीं कि गैर कैबिनेट मंत्री नहीं बन सकते, वो भी बन सकते हैं, लेकिन ज्यादातर जब भी होते हैं तो इसमें कैबिनेट मंत्री ही इसके सदस्य बनते हैं। सॉरी, तो ध्यान में रखेंगे क्या क्या चीजें हैं यहाँ पे और क्या क्या बातें मैं आपको बता रहा हूं। और इन समितियों के मामले से जुड़े मंत्री ही नहीं बल्कि वरिष्ठ मंत्री भी हो सकते हैं। और समितियों के प्रमुख प्रायः प्रधानमंत्री ही होते हैं, जो प्रमुख होता है। कभी-कभी गृह मंत्री या वित्त मंत्री भी इनकी अध्यक्षता करते हैं। वैसे अक्सर इनकी अध्यक्षता कौन? प्रधानमंत्री करते हैं, लेकिन कभी-कभी वित्त मंत्री और गृह मंत्री भी करते हैं। लेकिन यदि किसी समिति में प्रधानमंत्री सदस्य हो, ठीक है, तो अध्यक्षता वही करते हैं प्रधानमंत्री। अगर प्रधानमंत्री नहीं है तो फिर वित्त मंत्री या गृह मंत्री। समितियां न सिर्फ मुद्दों का हल तलाशती हैं और मंत्रिमंडल के विचार के लिए प्रस्ताव बनाती हैं, बल्कि निर्णय भी लेती हैं। ठीक, हालांकि मंत्रिमंडल इनके निर्णयों की समीक्षा कर सकता है। ये ये समितियों के कार्य हैं, तो जरूर ध्यान में रखेंगे। और क्या कह रहा है यहाँ पे समितियों के बारे में कि समितियां मंत्रिमंडल के कार्य की अधिकता को कम करने के लिए सांगठनिक युक्ति की तरह हैं और ये नीतिगत मुद्दों का गहन मंत्रियों के समूह अध्ययन करती हैं तथा प्रभावकारी समन्वय भी स्थापित करती हैं। और ये श्रम और प्रतिनिधिमंडल के विभाजन के सिद्धांतों पर आधारित है।
मंत्रिमंडल की समितियों की सूची है, कुछ कुछ सूचियां, छोटा ही टॉपिक है, आज इसी को डिस्कस करेंगे, कल फिर हम लोग पढ़ेंगे पार्लियामेंट संसद के बारे में। तो मंत्रिमंडल समितियों की सूचियां हैं, कुछ सूची है, देख देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में निम्नलिखित तेरह मंत्रिमंडलीय समितियां कार्यरत थी उन्नीस सौ चौरानवे में। फिर उसके बाद कितनी हुई ये देखिए, उन्नीस सौ चौरानवे में तेरह मंत्रिमंडल समितियां कार्य कार्य करती थी। कौन कौन? राजनीतिक मामलों की समिति होती थी, प्राकृतिक प्रकोपों के लिए आपदाओं के लिए समिति होती थी, संसदीय मामलों के लिए मंत्रिमंडलीय समिति होती थी और मंत्रिमंडल की नियुक्ति के लिए भी समिति होती थी। तो तेरह समितियां थी ऐसे ऐसे। पांचवी थी आवास के लिए मंत्रिमंडल समिति, छठवां विदेश विदेशी निवेश के लिए, ठीक है, उसके लिए मंत्रिमंडल समिति अलग होती थी। औषधि दुरुपयोग नियंत्रण के लिए मंत्रिमंडलीय समिति होती थी, जैसे नशीली दवाओं के सेवन पर नियंत्रण वगैरह से संबंधित। कीमतों के लिए मंत्रिमंडलीय समिति होती थी। अल्पसंख्यक कल्याण के लिए मंत्रिमंडलीय समिति, आर्थिक मामलों के लिए मंत्रिमंडलीय समिति, व्यापार एवं निवेश के लिए मंत्रिमंडलीय समिति, व्यय के लिए मंत्रिमंडलीय समिति, आधारभूत संरचना के लिए मंत्रिमंडलीय समिति। ये उन्नीस सौ चौरानवे के समय में ये तेरह मंत्रिमंडल समिति काम करती थी। उसके बाद फिर क्या हुआ, 2013 में फिर 10 मंत्रिमंडल समिति अस्तित्व में आई। 2013 में फिर 10 हुई। क्या? पहला आर्थिक मामलों के लिए मंत्रिमंडल समिति जो 2013 में हुई, कीमतों के लिए मंत्रिमंडल समिति, राजनीतिक मामलों के लिए समिति और मंत्रिमंडल की नियुक्ति की समिति, ये चार, तो छह और है। पांचवा सुरक्षा के लिए मंत्रिमंडलीय समिति, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के मामले के लिए मंत्रिमंडल समिति और निवेश के लिए मंत्रिमंडलीय समिति। और UIDAI unique identification authority of India के लिए एक मंत्रिमंडलीय समिति 2013 के बाद अस्तित्व में आई। संसदीय मामलों के लिए मंत्रिमंडल समिति रही और आवास के लिए। तो ये दस जो थी समितियां, ये 2013 के बाद ये दस मंत्रिमंडल समिति Cabinet committee काम कर रही थी। और वर्तमान में मतलब 2019 से अभी तक में ये आठ समितियां हैं जो 2019 से जो अभी तक कार्य कर रही हैं उनके बारे में देखेंगे कि वर्तमान में दो 2019 से अभी तक ये आठ समितियां कार्य कर रही हैं। ठीक, वर्तमान में दो 2019 से आठ हो गई हैं। पहली है राजनीतिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति, मंत्रिमंडल की नियुक्ति की समिति, सुरक्षा संबंधी मंत्रिमंडलीय समिति, संसदीय मामलों की मंत्रिमंडल समिति, आवास के लिए मंत्रिमंडल समिति, निवेश एवं वृद्धि पर मंत्रिमंडल समिति, रोजगार और कौशल विकास पर मंत्रिमंडल समिति। तो 2019 से लेकर के अब तक ये आठ कैबिनेट कमेटियां काम कर रही हैं। ठीक, ध्यान में रखेंगे।
वो जो मंत्रिमंडल समिति है, इनके कार्य क्या है, क्या होते हैं Cabinet committee के कार्य, ध्यान से पढ़िए। उपरोक्त चार में ये जो 2019 से लेकर के अभी तक जो ये कमेटियां आठ कमेटी चल रही हैं, इन चार कमेटी, इन आठ कमेटियों में से जो शुरू की चार कमेटियां थी उनका, सॉरी उपरोक्त चार में से जो शुरू की चार कमेटियां हैं, आठ में से जो शुरुआती चार कमेटी हैं, उन चारों में से जो पहली तीन कमेटी है ना, उनकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं और जो चौथी कमेटी है उसका अध्यक्ष गृह मंत्री होता है। कैसे, ये देखिए, ये जो 2019 से अभी तक ये चार के बारे में कह रहा है, ये जो चार कमेटी है, इन चारों कमेटी में ये जो तीन कमेटी है, इन तीनों का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। कौन? प्रधानमंत्री। और जो चौथी कमेटी है इसका अध्यक्ष कौन होता है? गृह मंत्री। ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट के लिए जरूर ध्यान में रखिएगा आप लोग। वही कह रहा है। और सभी मंत्रिमंडल समितियां सर्वशक्तिशाली समिति, राजनीतिक मामलों की समिति मानी जाती है, जिसे सुपर कैबिनेट भी कहा जाता है। मंत्रियों के समूह भी होते हैं कुछ इस मुद्दों पर बात करने के लिए। क्या ये देखिए, मंत्रिमंडल समितियों के अतिरिक्त विभिन्न मुद्दों विषयों को देखने के लिए कुछ मंत्री समूहों का भी गठन किया गया है और इनमें से कम मंत्री समूहों को मंत्रिमंडल की ओर से निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त है, जबकि शेष समूह अपनी अनुशंसाएं मंत्रिमंडल को भेजते हैं। और मंत्री समूह नामक संस्था विभिन्न मंत्रालयों के बीच तालमेल बैठाने के लिए वहनीय तथा प्रभावकारी उपकरण के रूप में सामने आई हैं। ये वे तदर्थ निकाय हैं जो कुछ आवश्यक विषयों तथा नाजुक समस्याओं पर मंत्रिमंडल को अपनी अनुशंसाएं देने के लिए गठित किए गए हैं। तो ये सब मंत्रिमंडल के समूह है। और भी देख लीजिए क्या करा है। जिस मंत्रालय के लिए मंत्री समूह का गठन होता है उसका मंत्री मंत्री समूह में शामिल रहता है और जब सलाह देने का काम समाप्त हो जाता है तो मंत्री समूह भी भंग कर दिया जाता है। और द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग 2005 से 2009 ने मंत्री समूहों के कामकाज पर निम्नलिखित टिप्पणी और अनुशंसाएं की हैं। क्या ये देखिए कि आयोग की राय में बड़ी संख्या में, जो द्वितीय प्रशासनिक आयोग है इसके बारे में, कि बड़ी संख्या में मंत्री समूहों के गठन से अनेक मंत्री समूह अपने निर्धारित कार्य को पूरा करने के लिए नियमित रूप से एकत्रित नहीं हो पाते हैं, जिससे कई बड़े मामलों में काफी विलंब हो जाता है। वो उनमें रेगुलरिटी नहीं है इस वजह से। और आयोग ने अनुभव किया कि मंत्री समूहों की संख्या के अधिक चयनात्मक उपयोग से उनके बीच बेहतर समन्वय स्थापित होगा, विशेषकर तब जब उन्हें मंत्रिमंडल की ओर से एक निर्णय तक पहुंचने की शक्ति प्राप्त हो और अपने कार्य को तय सीमा में पूर्ण करने के लिए भी। और आयोग ने अनुशंसा की कि इस बारे में सुनिश्चित होने की होने की आवश्यकता है कि मंत्री समूहों में विद्यमान समन्वय प्रणाली प्रभावी ढंग से कार्य करती है तथा उससे मुद्दों के शीघ्र समाधान में सहायता मिलती है और चयनात्मक लेकिन प्रभावकारी उपयोग साथ ही स्पष्ट आदेश तथा निर्धारित सीमा के रहते ही मंत्री समूहों का लाभ उठाया जाता है। सारे पॉइंट ध्यान रखें। ये आज बहुत ही छोटा सा टॉपिक था, आज इसको पढ़ लीजिए। ये Telegram Channel के लिंक, Unacademy का प्रोफाइल लिंक जरूर फॉलो करेंगे। क्लास अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। कल से फिर एक नया टॉपिक शुरू होगा। एक्चुअली संसद आज भी मैं शुरू कर सकता था, लेकिन इसलिए नहीं, नहीं शुरू किया। ये संसद बड़ा टॉपिक है, इसको आराम से इसमें दो क्लास लगेंगे, दो से तीन क्लास आराम से हम लोग पार्लियामेंट के बारे में पढ़ेंगे एक एक कर करके, ठीक है। तो कल फिर एक बजे से हम लोग पार्लियामेंट के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।